चैप्टर से मुताल्लिक़ जो कलर्स का चैप्टर हमने पढ़ा है। किसी का कोई क्वेश्चन है तो वो पूछ सकता है अभी। अच्छा, अभी जो हम चैप्टर पढ़ेंगे चैप्टर ट्वेल्व टेक्स्ट। जैसा कि आपको पता है बुक को इन्होंने ऐसे ऑर्गेनाइज़ किया है कि एक जैसे एच टी एम एल को एक एक चैप्टर में कवर किया था, तो उसी तरह सी एस एस में भी इन्होंने जो एक जैसी सी एस एस है, मिसाल के तौर पे टेक्स्ट पे लगने वाली जितनी भी सी एस एस है वो सारी सी एस एस इस चैप्टर में कवर हो जाएगी। ठीक है, लास्ट चैप्टर में कलर से मुताल्लिक़ जितनी भी सी एस एस थी, यानी background colour, foreground colour, X Y Z, तो वो वहाँ पे कवर हुआ था। तो यहाँ पे ये डिस्कस करेंगे कि size and type face to text, कि जो टेक्स्ट का जो साइज़ होता है वो क्या चीज़ होती है और टाइप फेस क्या चीज़ होती है। ठीक है, जब आप कोई भी चीज़ टाइप करते हैं तो उसका एक फेस बना हुआ आता है ऑब्वियसली। मिसाल के तौर पे यहाँ पे मैं आके अगर यहाँ पे आके मैं लिखता हूँ कैपिटल ए, तो कैपिटल ए का फेस आप सब लोग पहचानते हैं कि कैपिटल ए जो है वो ऐसा होता है। ठीक है, फिर अगर मैं ये लिखूँ जो उसके कैपिटल ए के बाद मैंने ये दूसरी बात लिखी है, तो आप सब लोग पहचानते हैं कि ये क्या है, स्मॉल बी का जो है ना ये फेस है। ठीक है, बचपन में जो है बच्चों को ये मेमोराइज़ भी करवाया जाता है कि मतलब ए का फेस कैसा होता है, दिखने में कैसा होता है ए, ठीक है, बी दिखने में कैसा होता है। तो दिस इज़ अ फेस। तो कोई भी कैरेक्टर आप टाइप करते हैं, कोई भी बात आप जब लिख रहे होते हैं तो एक एक कैरेक्टर का जो फेस होता है, या जिसको हम सिंपली फॉन्ट भी कहते हैं आजकल कि भाई ये फॉन्ट कौन सा फॉन्ट है, ठीक है, तो ये टाइप फेस असल में उसको टेक्निकली हम कहते हैं, तो उसके बारे में कुछ डिस्कशन होगी। Bold, italic, capitals and underline. अच्छा, बोल्ड हमने देखा था एच टी एम एल में भी टैग था हमारे पास एक बोल्ड का, ठीक है, बी लिखते थे बोल्ड हो जाता था। तो आ, लेकिन हमें एक्चुअली बोल्ड जो है वो क्या करना है, हम सी एस एस से करना है। अच्छा, सी एस एस से बोल्ड करने का अब क्या फ़ायदा है, एच टी एम एल से भी कर सकते हैं, लेकिन सी एस एस में ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड तरीका मौजूद है हमारे पास बोल्ड करने का। ठीक है, उसके अलावा कैपिटल्स और अंडरलाइन भी कुछ मार्कअप्स हैं जो एच टी एम एल के अंदर मौजूद नहीं है। Spacing between lines, words and letters. अच्छा, जैसे कि आप ये एक लाइन देख रहे हैं और ये एक लाइन देख रहे हैं, तो इन दोनों लाइन के दरमियान में एक सर्टेन डिस्टेंस है जो कि यहाँ पर भी कॉमन था, यानी इन तीनों लाइनों के दरमियान जो इवनली स्पेस जो है वो यानी एक जैसा है। तो इसका मतलब है कि इस स्पेस को रखा गया है ऐसे, ठीक है, इस, इसको डिसाइड किया गया था। तो इस चीज़ को हम कहते हैं कि स्पेस बिटवीन लाइंस, कि दो लाइनों के दरमियान कितना फासला है। अच्छा, फिर वर्ड्स, कि दो वर्ड्स के दरमियान कितना फासला है। मिसाल के तौर पे यहाँ पे देखें आप, साइज़ एंड टाइप फेस, ये देखें तीन वर्ड हैं, इन तीनों के दरमियान यहाँ पे कुछ डिस्टेंस दिया हुआ है, यहाँ पे एक थोड़ा सा डिस्टेंस है जिससे मुझे पता चल रहा है कि ये एक अलग वर्ड है और ये एक अलग वर्ड है, ठीक है, और ये तीसरा एक अलग वर्ड है। तो मुझे क्लियरली पता चल रहा है कि ये तीन वर्ड अलग अलग हैं। तो वर्ड के दरमियान जो फासला है, अगर उसको आपने कम या ज़्यादा करना है तो उसकी सी एस एस इसी चैप्टर में डिस्कस होगी। अच्छा, और लेटर्स के दरमियान स्पेसिंग, ठीक है, मिसाल के तौर पे यहाँ पे जो ये चार लेटर लिखे हुए हैं, T E X T text, तो इन हर लेटर के दरमियान एक सर्टेन डिस्टेंस है, ठीक है। ऐसा लग रहा है कि वो चपका हुआ है, लेकिन still there is a certain distance. तो उस डिस्टेंस को आपने ज़्यादा या कम करना है अगर, तो वो बात भी, वो कैसे करेंगे हम सी एस एस में, वो भी इस चैप्टर में डिस्कस होगा, ठीक है। तो नाउ यू नो कि इस चैप्टर में हम क्या चीज़ें पढ़ने जा रहे हैं। तो अब हम इसको आगे चलते हैं। The property that allow you to control the appearance of the text can be split into two groups. कह रहा है कि जो टेक्स्ट के पे लगने वाला जो सी एस एस है ना, उसके दो ग्रुप हो सकते हैं, ठीक है। पहला ग्रुप ये हो सकता है कि भाई those directly affect the font and its appearance. एक वो स्टाइलिंग हो सकती है जो लगाने से ना डायरेक्ट टेक्स्ट आपको चेंज होके नज़र आ जाए। अच्छा, दूसरा those that would have the same effect on text no matter what font you were using. और दूसरा ये होगा कि uh, पहला इन्होंने ये बताया कि वो फ़ॉन्ट के हिसाब से चलेगा, यानी फ़ॉन्ट होगा तो उस फ़ॉन्ट को वो चेंज करेगा, हर फ़ॉन्ट को वो चेंज नहीं करेगा, ठीक है। दूसरा वाला वो होगा कि कोई सा भी फ़ॉन्ट हो वो चलेगा। मिसाल के तौर पे जैसे अंडरलाइन है, तो underline is not dependent on font. अब फ़ॉन्ट कोई सा भी होगा, अंडरलाइन लगाओगे तो अब अंडरलाइन वो हो ही जाएगा, ठीक है। इसमें इन्होंने यहाँ पे लिखा है कि द कलर ऑफ टेक्स्ट, ठीक है, कलर जो होगा टेक्स्ट का अगर आपने रेड किया है तो नो मैटर व्हाट कि कौन सा फ़ॉन्ट लगा हुआ है वो रेड हो जाएगा, ठीक है। Spacing between words and letters, तो फासला जो आपने दिया हुआ है वो भी वो रिगार्डलेस है कि फ़ॉन्ट कौन सा लगा हुआ है, ठीक है। ऑन अदर हैंड जो फ़ॉन्ट पे डिपेंडेंट चीज़ें हैं उसमें इन्होंने बोला है कि regular, bold, italic and size of the font, ठीक है। ये फ़ॉन्ट के ऊपर डायरेक्टली डिपेंडेंट होगा कि मिसाल के तौर पे उस फ़ॉन्ट में, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं ना बोल्ड का इन्होंने जिक्र किया है, तो असल में होता क्या है कि यहाँ पे जो मैंने ना ऐसे ऐसे करके एक ए टाइप किया, कैपिटल ए टाइप किया मैंने, तो ये कैपिटल ए बोल्ड है या रेगुलर है? <coughs> तो जब मैं इसको बोल्ड करता हूँ तो थोड़ा मोटा हो जाता है, लेकिन असल में ये थोड़ा मोटा नहीं होता। असल में कहानी ये होती है कि एक रेगुलर ए का फेस अलग होता है और बोल्ड ए का फेस अलग होता है, ठीक है। ये दो अलग अलग फ़ोटो होती है एक्चुअली बिहाइंड द सीन. तो जब हम इसको बोल्ड करते हैं तो रेगुलर वाली फ़ोटो गायब हो जाती है और बोल्ड वाली फ़ोटो निकल के सामने आ जाती है। अब इमेजिन करें कि कोई ऐसा फ़ॉन्ट है जिसमें बोल्ड वाला फेस मौजूद ही नहीं है, ठीक है। तो उस फ़ॉन्ट को जब आप बोल्ड करेंगे तो वो बोल्ड नहीं होगा, वो रेगुलर ही दिखेगा आपको, ठीक है। उसका रीज़न क्या है कि उसमें बोल्ड वाला फेस इंक्लूडेड ही नहीं है, तो वो बोल्ड नहीं होगा। अब ये इंशाल्लाह हम एक्सपेरिमेंट करके भी देखेंगे कि अगर हम बोल्ड वाला फेस इंक्लूड ना करें। अच्छा, अब ये आपने शायद ये भी बात पहली दफ़ा सुनी हो कि इसमें फेस होता है। अब मिसाल के तौर पे कौन सा फ़ॉन्ट है उसके अंदर हम जाके कैसे देखेंगे कि उसमें कौन-कौन से फेसेस अवेलेबल हैं, ठीक है। ये सारी डिस्कशन अभी आगे होने वाली है। अच्छा, ये इन्होंने एक छोटी सी वेबसाइट, वेब पेज बनाया है कि इन्होंने, इसमें इन्होंने एक हेडिंग डाली हुई है और उसका कलर भी चेंज किया हुआ है, उसका फ़ॉन्ट भी थोड़ा सा चेंज किया हुआ है। उसके बाद नीचे जो एक लाइन लिखी हुई है इसमें आप नोट करें कि कैरेक्टर्स के दरमियान या एक कैरेक्टर, यार ये यार ये तुम लोग अलग-अलग से क्यों कनेक्ट हो रहे हो? तुम लोगों के ईमेल तो उस पर डले हुए हैं ना। वेल, यहाँ पे देखें कैरेक्टर के दरमियान जो है ना स्पेसेस हैं, जो सी एस एस के थ्रू ऑब्वियसली डाला है इन्होंने, ठीक है। फिर उसके बाद एक ये पैराग्राफ लिखा हुआ है जिसमें दरमियान में एक, एक वर्ड का जस्ट इन्होंने कलर चेंज किया हुआ है। अच्छा, ठीक हो गया जी। तो ये इन्होंने एक छोटा सा पेज बनाया है और आपसे ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप भी by the end of this chapter आप भी इस तरह का एक पेज ख़ुद से बनाने के काबिल हो जाएं। अच्छा, अब यहाँ पे बात आ रही है कि टाइप फेस की टर्मिनोलॉजीज़ कौन-कौन सी होती हैं। अच्छा, टर्मिनोलॉजी जैसा कि हम एक दफ़ा डिस्कस किया था हमने कि टर्मिनोलॉजी जो है ना, दो इंजीनियर जब आपस में बात करते हैं तो वो टर्म्स इस्तेमाल करते हैं, टर्म्स में बात करते हैं, ठीक है। जैसा कि मैंने कहा था कि भाई कोई अगर सीढ़ी बना रहे हैं कोई घर में, तो मैं आ, कहना चाह रहा हूँ जो इंजीनियर को कि इस सीढ़ी को 45 डिग्री पे आपने बनाना है, ठीक है। तो जो डिग्री का वर्ड मैं यूज़ कर रहा हूँ ये एक टर्मिनोलॉजी है। अब टर्मिनोलॉजी को ना वो फ़ौरन समझ जाएगा कि ये क्या चीज़ है। अगर मिसाल के तौर पर मैं डिग्री का वर्ड यूज़ किए बगैर या डिग्री की जो टर्म है वो यूज़ किए बगैर उसको बताना चाह रहा हूँ कि अब उसको 45, तो मैं कैसे बताऊँगा उसको?
ठीक है, शायद मैं उसको हाथ से ऐसे टेढ़ा करके बताऊँ कि यार ऐसा कर देना, तो वो देखेगा कुछ, समझेगा कुछ, बनाएगा फिर कुछ और। तो टर्मिनोलॉजी जो है वो इसलिए इस्तेमाल की जाती है कि दो इंजीनियर जब आपस में बात करें तो इन्फॉर्मेशन में कोई गैप ना रहे और एक्यूरेट कम्युनिकेशन हो। तो इसी तरीके से जो टाइप फेस है, ठीक है, टाइप फेस अभी मैंने आपको बताया कि क्या चीज़ होती है, ये फेस होता है, जैसे ये एम है, इसका फेस ऐसा है। तो टाइप फेस की कुछ टर्मिनोलॉजीज़ हैं। अच्छा, आप एक चीज़ यहाँ पे और भी नोट करें कि डिफरेंट फॉन्ट में जो मिसाल के तौर पे जो एम है, सही है, अभी तो थोड़ी देर पहले मैंने कैपिटल ए की मिसाल दी थी, लेकिन यहाँ पे आप एम को गौर करें कि एक फॉन्ट फेस में ना एम का फेस ऐसा है और एक में एम का फेस ऐसा है। बेसिकली तो ये दोनों फेस एक ही हैं, ठीक है, आप देख के उसको बता सकते हैं कि ये भी एम है और ये भी एम है, लेकिन इसके फेस में थोड़ा थोड़ा सा फ़र्क है, ठीक है। मिसाल के तौर पे class में जैसे दो लोग हैं, जैसे अली बंगश है, अली करीम है, ठीक है, तो इन दोनों का जो फेस है, ठीक है, आप इमेजिन कर लें ये अली बंगश है और ये अली करीम है, तो इन दोनों का जो फेस है उसको देख के कोई भी बंदा बता सकता है कि ये ह्यूमन का फेस है, ठीक है। तो ये दोनों एम हैं, आप इसको ऐसे समझें कि ये दोनों एम हैं, ये दोनों ह्यूमन फेसेस हैं, लेकिन इन दोनों की जो फेस के फीचर्स हैं उसमें थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंस है, और यही वजह है कि अली करीम और अली अली बंगश को आपके दोस्त क्लियरली आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि भाई हाँ भाई ये वाला अली करीम है, ये वाला अली बंगश है। तो आ, इसी तरह से आप देखें कि इसके फेस में ना डिटेल्स में थोड़ा थोड़ा फ़र्क है, यहाँ पे भी थोड़ा सा फ़र्क है। अब ये फ़र्क जो है वो क्या चक्कर है इसका, तो आई होप कि फॉन्ट फेस आपको जो है या टाइप फेस आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अच्छा, तो सबसे पहले ये कह रहे हैं सैरिफ। सैरिफ जो है fonts have extra details on the end of the main strokes of the letters, these details are known as serif. अब आप देखें सैरिफ फॉन्ट में क्या होता है, ये चोंच निकली होती है, ठीक है, एक्स्ट्रा डिटेल्स होती हैं कुछ, तो इन ये जो चोंच है ना इसको कहते हैं हम सैरिफ, ठीक है। अब इस सैरिफ के बारे में कुछ बात लिख रहे हैं कि in print serif font were traditionally use for long passages of text because they were considered easier to read, ठीक है, लॉन्ग पैसेजेस में ना, और ये प्रिंट की बात हो रही है, ये डिजिटल स्क्रीन की बात नहीं की है इसने, इसने कहा प्रिंट में। तो हमेशा जहाँ पे भी ये कोई स्टेटमेंट दे रहा हो ना तो वहाँ पे गौर कीजिएगा, जब ये प्रिंट के बारे में स्टेटमेंट देगा तो वो बिल्कुल एक अलग चीज़ है, और जब ये स्क्रीन के बारे में स्टेटमेंट देगा तो दैट इज़ अनदर थिंग। तो आ, कह रहा है कि भाई अगर ये ऐसा वाला फॉन्ट इस्तेमाल किया जाए ना चोंच वाला, तो वो लॉन्ग पैसेजेस में और प्रिंट में ऐसा समझा जाता था कि वो अच्छे से उसको रीड किया जाए जा पाएगा, ठीक है, ईजियर टू रीड कंसिडर किया जाता था। उसके बाद है सैन सैरिफ। सैन सैरिफ जो है have straight ends to letters, ठीक है। आप ऐसे इमेजिन कर लें कि मतलब बगैर चोंच वाला, जो सैरिफ जो है वो चोंच को कहते हैं, तो सैन सैरिफ का मतलब है कि नो चोंच, and therefore have a much cleaner design.
कह रहे हैं कि भाई ये सीधे सीधे होते हैं, इसमें कोई आगे से चोंच नहीं निकली होती, तो इसको क्लीनर डिज़ाइन कंसिडर किया जाता है। अच्छा, screens have lower resolution than print, so if text is small sans serif font can be clearer to read. ठीक है, तो, अ, स्क्रीन के ऊपर, डिजिटल स्क्रीन्स के ऊपर, क्योंकि डिजिटल स्क्रीन का जो पिक्सल होता है वो भी स्क्वायर होता है, राइट, तो ये भी स्क्वायर स्क्वायर है हर तरफ से। तो, अ, ये कह रहे हैं कि अगर लोअर रेजोल्यूशन होगा ना स्क्रीन के ऊपर तो इसको सही से रीड किया जा सकता है, क्योंकि ये बिल्कुल सीधे सीधे होते हैं। ठीक है, अच्छा, उसके बाद एक mono space, every letter in a mono space और फिक्स विड्थ, मोनो स्पेस को फिक्स विड्थ भी कह सकते हैं। ठीक है, मोनो का मतलब होता है एक और स्पेस का मतलब होता है स्पेस, तो यानी एक जैसा स्पेस वाला फॉन्ट, ठीक है, या फिक्स विड्थ भी कहते हैं इसको। Font is the same width. अच्छा, इसमें क्या होता है मोनो स्पेस फॉन्ट में कि आपका जो हर लेटर की जो विड्थ होती है वो एक जैसी होती है। ठीक है, मिसाल के तौर पे जो एम की जो विड्थ है, आई की भी विड्थ उतनी ही है इसके अंदर। ठीक है, आमतौर पे फॉन्ट में क्या होता है, देखो आई सबसे कम विड्थ वाला फॉन्ट होता है और एम सबसे लंबी विड्थ वाला फॉर्म होता है, लेकिन जो मोनो स्पेस फॉन्ट में क्या होता है, आई की चौड़ाई और एम की चौड़ाई वो बिल्कुल एक जितनी होती है। अच्छा, क्यों ऐसा किया जाता है, इसका क्या बेनिफिट है? Mono space font are commonly used for code because they align nicely, make the easier, uh, make the text easier to follow. कह रहे हैं कि इसमें ना ये अलाइन बहुत अच्छे से होता है। अलाइन बहुत अच्छे से होने का मतलब ये है कि मिसाल के तौर पे अगर दस कैरेक्टर का कोई नाम लिखा है मैंने, ठीक है, अ, अब यहाँ पे तो मोनो स्पेस फॉन्ट है नहीं तो मैं बता नहीं सकता आपको, वेल चलो दूसरे में बता देता हूँ। अब मैं अगर चार लेटर का कोई नाम लिख रहा हूँ, मैंने कहा अली, सैम, अ, तीन लेटर का और कौन सा नाम होता है भाई, चार लेटर का कर देते हैं, या नंबर्स पे करते हैं ना, नंबर्स नंबर्स पे इजी रहेगा। ठीक है, अब आप देखें कि क्योंकि इन सब की जो चौड़ाई है ना ये एक जैसी है, यानी फोर थ्री टू वन, ठीक है, वन भी उतना ही स्पेस ले रहा है इसमें जितना टू ले रहा है। ऑब्वियसली ये मोनो स्पेस फॉन्ट नहीं है लेकिन स्टिल, तो आप देखें ये अलाइन कितने अच्छे से हुआ हुआ है। ठीक है, ये अलाइन अच्छे से होता है इसलिए मोनो स्पेस का जो फॉन्ट है ना वो कह रहा है कि कोड वगैरह जहाँ पे लिखा होता है ना वहाँ पे उसको हम इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, ये कोड की बात जब कर रहे हैं तो ये पोस्टल कोड की बात कर रहा है एक्चुअली। ठीक है, और, अ, software development वाले कोड को भी आप कह सकते हैं, बट software development में जैसे कि वी एस कोड में आप देख रहे हैं कि मोनो स्पेस फॉन्ट का इस्तेमाल नहीं किया गया है। अच्छा, मोनो स्पेस फॉन्ट का इस्तेमाल नहीं किया गया ये आप कैसे बता सकते हैं? आ, नहीं यार, मोनो स्पेस फॉन्ट ही है, ये रहा मोनो स्पेस फॉन्ट है। अच्छा, तो ये software development वाले कोड की भी बात कर रहे हैं कि इसमें भी देखो आई की जो विड्थ है और एच की जो विड्थ है वो एक्चुअली एक जितनी है, ठीक है। ये मैंने रियलाइज़ अभी किया है कि ये वाकई मोनो स्पेस है, क्योंकि आई को देख के पता चल रहा है, बाकी कैरेक्टर्स को देख के तो शायद उस तरह से पता नहीं चल रहा है, क्योंकि ये कैरेक्टर मतलब मोनो स्पेस आमतौर पर ये चकोर चकोर अजीब से होते हैं ना, जैसे इसका एम काफ़ी शार्पी सा है, बट ये जो मोनो स्पेस फॉन्ट है इसके क्या है, मतलब लेटर्स काफ़ी गोल मटोल से हैं और काफ़ी खूबसूरत से हैं, but still this is a mono space font, क्योंकि इसके आई को देख के ये बात पता चल रही है, ठीक है। यहाँ पे आई को देख के ये क्लियरली बता सकता हूँ मैं दोनों आईज़ को कि ये आई जो है वो डब्लू जितना ही स्पेस ले रहा है एक्चुअली। अच्छा वेल, तो हमने क्या देखा यहाँ पे ना, हमने टाइप फेस के तीन कैटेगरीज को देखा एक्चुअली, ठीक है, कि कोई भी फॉन्ट जो होगा या कोई भी टाइप फेस होगा या कोई भी फॉन्ट फेस होगा, एक ही चीज़ के अलग अलग नाम है असल में। तो वो या तो सेरिफ होगा, या तो वो सैन सेरिफ होगा, या तो वो मोनो स्पेस होगा। ये तीन मेजर कैटेगरीज हैं। अच्छा, इन तीन कैटेगरीज के अलावा भी कैटेगरीज मौजूद हैं, बट फ़िलहाल हमने अभी तीन कैटेगरीज का जिक्र किया है यहाँ पे। अच्छा, अब यहाँ पे ज़रा देख लो कि ये क्या बता रहे हैं। कुछ मज़ीद टर्मिनोलॉजीज़ की बात हो रही है, ठीक है, क्योंकि इस इस शुरू में इसने हेडिंग डाली है कि टाइप फेस टर्मिनोलॉजीज़, तो टर्मिनोलॉजी की बात हो रही है जब यहाँ पे, तो ये चार लाइन वाली आपको कॉपी याद होगी जो इंग्लिश राइटिंग के लिए आप यूज़ किया करते थे बचपन में। तो आज आपको ये पता चल जाएगा कि इन चारों लाइनों का नाम क्या होता है, ठीक है। Cap height, X height, base line और डिसेंडर, ये इन जो है ना चारों का नाम है। तो अच्छा, फॉन्ट का जो साइज़ होता है एक्चुअली वो क्या होता है कि ये टॉप वाली लाइन से लेके ना ये बॉटम वाली लाइन तक का जो मतलब ये हाइट होती है ना, इसको हम कहते हैं फॉन्ट का साइज़, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ नहीं है, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली शायद आगे कहीं डिस्कस करेंगे ये कि जो भी जैसे हम कहते हैं ना कि भाई फॉन्ट का साइज़ जो है वो दस पिक्सल, अभी तो साइज़ हमने पढ़ा भी नहीं है, वो आगे पढ़ेंगे। तो वो एक्चुअली ये टॉप से लेके बॉटम तक ना इसको नाप रहे होते हैं, पिक्सल्स में नाप रहे होते हैं।
अच्छा, फिर आप देखें एक चीज़ है फॉन्ट वेट, कि फॉन्ट का वेट क्या चीज़ है। अब फॉन्ट का वेट ना चार तरह का हो सकता है, लाइट हो सकता है, मीडियम हो सकता है, बोल्ड हो सकता है और ब्लैक हो सकता है, ठीक है। तो अब आपको पता चला कि ये असल में ये बोल्डनेस जो है इसको क्या कहते हैं, फॉन्ट का वेट कहते हैं कि एक फॉन्ट कितना भारी है, सही है। तो बोल्ड का मतलब है कि थोड़ा ज़्यादा भारी है, मीडियम का मतलब है कि कम भारी है और लाइट का मतलब है बहुत ही कम भारी है, <laughs> सही है। तो इसमें ये चार चीज़ें हो सकती हैं। अच्छा, लाइट के अलावा अल्ट्रा लाइट वगैरह भी होता है, लेकिन बेसिकली ये चार है, ठीक है। इसके लाइट से पहले भी और होता है, सेमी सेमी बोल्ड और सेमी लाइट और पता नहीं और चार पांच और भी होते हैं इसके ना। लेकिन यहाँ पे इन्होंने बेसिक टर्मिनोलॉजी की बात की है, तो यहाँ पे इन्होंने ये चार का जिक्र किया है। The font weight is not only at the emphasize but can also affect the amount of white space and contrast on the page. कह रहे हैं कि बोल्ड को लगाने के ना कई डिफरेंट मकसद हो सकते हैं। या तो उसको आप एम्फेसाइज करना चाह रहे हो, किसी जुमले में किसी ख़ास वर्ड को आपने बोल्ड कर दिया तो आप उसको एम्फेसाइज करना चाह रहे हो तो इसलिए आपने बोल्ड किया है। या आप कंट्रास्ट वगैरह बढ़ाना चाह रहे हैं तो जब भी आपने बोल्ड कर दिया है, जैसा कि उसने शुरू में ज़िक्र किया था कि वो कंट्रास्ट जहाँ पे हम पढ़ रहे थे कलर में, तो उसने कहा कि भाई अगर आपको हाई कंट्रास्ट पे चलाना है तो आप क्या करेंगे, फॉन्ट का वेट बढ़ा देंगे थोड़ा सा, ठीक है। तीन चार लाइन पांच लाइन अगर आपने हाई कंट्रास्ट पे लिखनी है तो आप क्या करेंगे, फॉन्ट का वेट बढ़ा देंगे थोड़ा सा, और आप उसके लाइन का जो जो डिस्टेंस है, जो दो लाइनों के दरमियान जो स्पेसिंग है वो बढ़ा देंगे आप, तो फिर क्या होगा, वो ईजियर टू रीड हो जाएगा। अच्छा, फॉन्ट वेट हमने ये देख लिया, फॉन्ट स्टाइल हम देख लेते हैं। फॉन्ट स्टाइल तीन तरह के, नॉर्मल, इटैलिक और ऑब्लिक, जो ये एम एस वर्ड में भी इसी तरह होता है। फिर स्ट्रेच है, ठीक है। फॉन्ट स्ट्रेच जो होगा वो कंडेंस होगा, रेगुलर होगा और एक्सटेंडेड होगा। ये तीन तरह के फॉन्ट के स्ट्रेच हो सकते हैं। अच्छा, अब यहाँ पे ये बात बता रहा है कि choosing a typeface for your website, अपनी वेबसाइट के लिए आपने क्या चूज़ करना है, टाइप फेस को चूज़ करना है, ठीक है। अच्छा, अब ज़रा ये जो पूरा पैराग्राफ लिखा हुआ है ना, यहाँ से लेके यहाँ तक, इस पूरे को ज़रा आप लोग एक दफ़ा पढ़ें और आप में से कोई मुझे बताए कि उसको क्या समझ आया है, ठीक है। या अगर बुक किसी ने पहले से पढ़ी हुई है तो मुझे वैसे ही बताए कि ये इस पैराग्राफ में इन्होंने असल में क्या बताने की कोशिश की है।
सर ये बोल रहे हैं कि अगर आप कोई भी टाइप फेस करते हो चूज़ करते हो तो वो तभी शो होगा यूज़र के कंप्यूटर में जब अगर उसका इंस्टॉल हुआ होगा, अदरवाइज नहीं होगा शो।
ठीक है, और कोई बताना चाहेगा इनके अलावा?
सर इसमें ये बताया हुआ है कि अगर जब तक यूज़र के कंप्यूटर में जब तक वो फॉन्ट जब तक वो डाउनलोड नहीं होगा जब तक वो उसको शो नहीं होगा।
सही है, बिल्कुल सही बताया आपने, लेकिन वो बात इन्होंने सिर्फ यहाँ पे बताई हुई है, ठीक है। When choosing a typeface it is important to understand that browser will usually only display if it is installed on user's computer. अच्छा, जब आपका कंप्यूटर आप ख़रीदते हैं ना, तो उसमें यानी कंप्यूटर ख़रीदने का मतलब है जब उसमें विंडोज़ इंस्टॉल करते हैं, ठीक है। तो आमतौर पे कंप्यूटर जब आप ख़रीदते हैं तो उसमें विंडोज़ इंस्टॉल हुई हुई होती है। अच्छा, कुछ केसेस में लिनक्स हुई हुई होती है इंस्टॉल, और कुछ केसेस में उसमें मैक का जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो इंस्टॉल हुआ हुआ होता है। तो जिस कंपनी का भी कंप्यूटर आप ख़रीद रहे हैं, ठीक है, अ, या उसमें जो ऑपरेटिंग सिस्टम डला हुआ है, डिपेंडिंग ऑन दैट, उसमें कुछ फ़ॉन्ट पहले से इंस्टॉल हुए हुए आते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर। जैसे विंडोज़ के अंदर एक कैलिब्री करके फ़ॉन्ट है, अ, सिर्फ एक नहीं है, मतलब मुझे नाम एक का पता है <laughs> और भी बहुत सारे होते हैं जो पहले से इंस्टॉल हुए हुए होते हैं। तो, अ, क्या कहते हैं, विंडोज़ के अंदर कैलिब्री फ़ॉन्ट लाजमी होगा क्योंकि वो माइक्रोसॉफ्ट का बनाया हुआ फ़ॉन्ट है। अच्छा, इसी तरीके से जो, अ, जो एप्पल के कंप्यूटर्स होंगे उसमें एप्पल के कुछ मखसूस फ़ॉन्ट होंगे जो उसमें लाजमी होंगे, ठीक है। लिनक्स के अंदर एक, एक लिनक्स का एक फ़ॉन्ट होता है, बड़ा मशहूर है वो, जो, जो उनके, उसका मैं नाम बोल रहा हूँ, कॉन्सोलस गालिबन नाम है उसका। हाँ, ये कॉन्सोलस फ़ॉन्ट है इनका, ये उसमें लाजमी होगा, ये लिनक्स के अंदर ना, ठीक है। लिनक्स के टर्मिनल पे आमतौर पे आपको ये फ़ॉन्ट देखने को मिलता है। अब गालिबन इसका कॉन्सोलस नहीं नाम है, पता नहीं क्या नाम है, तो ये लिनक्स का फ़ॉन्ट है, ये इसमें लाजमी होगा। तो, आ, अच्छा, लगे हाथों मैं आपकी अटेंडेंस भी कर दूँ यार, सही है भाई, अटेंडेंस हो गई आपकी।
अच्छा तो फॉन्ट आप जब लगाएंगे, अभी तो फॉन्ट हमने लगाना नहीं सीखा एक्चुअली कि फॉन्ट लगेगा कैसे, लेकिन हम ये बोल सकते हैं कि यार फ़लाँ पैराग्राफ को ना आप क्या कर दो, एरियल फॉन्ट लगा दो या कैलिब्री फॉन्ट लगा दो। तो उससे होगा क्या कि जब मैं वो बोलूँगा कि भाई ये फॉन्ट लगा दो, ज़ाहिर है सी एस एस के ज़रिए बोलूँगा, तो वो वेबसाइट जब विंडोज़ मशीन में खुलेगी ना तो वो कैलिब्री फॉन्ट उसमें नज़र आ जाएगा। लेकिन वही वेबसाइट जब मैक पे खुलेगी, क्योंकि मैक के अंदर पहले से कैलिब्री फॉन्ट इंस्टॉल नहीं होता है, ठीक है, तो उसमें वो फॉन्ट नज़र नहीं आएगा, ठीक है। अच्छा, उसमें वो फॉन्ट जब नज़र नहीं आएगा तो क्या होगा, वो फॉल बैक पे गिरेगा नीचे, और जो डिफ़ॉल्ट फॉन्ट होता है ना, यानी डिफ़ॉल्ट जो भी फॉन्ट होता है उस पर आ जाएगा वो, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं कि वो टेक्स्ट ही गायब हो जाएगा, टेक्स्ट गायब नहीं होगा, जस्ट वो हमने जो फॉन्ट अप्लाई किया है वो अप्लाई नहीं होगा, ठीक है। तो वो फॉल बैक पे कोई ना कोई फॉन्ट ज़ाहिर होता है हर कंप्यूटर में, तो वो आपको नज़र आ जाएगा उसके अंदर। अच्छा, तो यहाँ पे ये एक तो इसने ये स्टेटमेंट दे दी, दूसरी यहाँ पे इसने बात की है कि आप या तो सेरिफ का फ़ॉन्ट लगा सकते हैं या तो सैन सेरिफ का फ़ॉन्ट लगा सकते हैं, ठीक है, अपनी वेबसाइट के ऊपर। Serif font have extra details on the end of the main strokes of the letters. यहाँ पे इसने तीन फॉन्ट ये बता दिए। Sans serif font have straight ends to letter, therefore have much cleaner design. तो ये अब दो फॉन्ट इसने बता दिए। अच्छा, सेरिफ की एग्जांपल दे दी तीन इसने, और सैन सेरिफ की तीन एग्जांपल्स दे दी। अब आगे देखते हैं क्या बता रहा है ये। As a result site often use small set of type type face that are installed on most computer shown above. कह रहा है कि ये जो हमने जो बताया ना, ये तीन आपको एग्जाम्पल्स, ये वो फॉन्ट बताए हैं हमने जो तकरीबन तमाम कंप्यूटर में मौजूद होते हैं पहले से, ठीक है। अच्छा, कुछ फॉन्ट ऐसे होते हैं जो तकरीबन जैसे एरियल फॉन्ट आपको तकरीबन हर कंप्यूटर में ही मिल जाता है। तो किसी ने ये कोई ज्वाइन हुआ है अभी अभी क्या? भाई जो भी ज्वाइन हुआ है अटेंडेंस हो चुकी है, आपकी अटेंडेंस मार्क नहीं होगी, ठीक है। अच्छा, तो आ, अच्छा कह रहा है कि it is possible to specify more than one typeface to create an order of preference. This is sometime referred as font stack. तो ये कह रहे हैं कि भाई आप ना मिसाल के तौर पे एक फ़ॉन्ट आपने लगा दिया, अब पता चला वो फ़ॉन्ट तो उस कंप्यूटर में इंस्टॉल था ही नहीं, अब वो नहीं इंस्टॉल था तो फिर तो गड़बड़ हो गई। तो वो कह रहे हैं कि आप ना क्या करेंगे, एक से ज़्यादा फ़ॉन्ट के आप लगाएंगे नाम, सही है, ताकि एक ना मिले तो दूसरे पे लग जाए, वो दूसरा ना मिले तो तीसरा लग जाए। अच्छा, इस तरह के जो हम लगाते हैं ना, तीन नाम लगाते हैं एक साथ, उसको ये कह रहे हैं आप कहते हैं फॉन्ट स्टैक, कि भाई ये स्टैक है ये पूरा तीन, कि एक नहीं लगेगा तो दूसरा लग जाएगा।
अच्छा, अब इसने ना कुछ मज़ीद, एक तो ये दो कैटेगरी इसने ये बता दी ना, ये ऊपर भी डिस्कस हुई थी पहले भी। अब ये मोनोस्पेस भी ऊपर डिस्कस हो चुका है कि every letter in a monospace type has same width, और इसका इसने एक कोरियर और कोरियर न्यू, ये दो इसने नाम बता दिए कि भाई ये दोनों बड़े कॉमन है, सब जगह मिल जाते हैं। यहाँ पर अब ये बता रहा है कर्सिव और फैंटेसी, ठीक है, दो नाम इसने और बताए हैं। Cursive font have either joining strokes और other cursive characteristics such as handwriting style, ठीक है। कर्सिव फॉन्ट क्या होगा, वो ऐसा लगेगा कि हाथ से लिखा हुआ फॉन्ट है, उस तरह का होगा वो कर्सिव। अच्छा, fantasy font are usually decorative font and are often used for title, they are not designed for long bodies of text. कि भाई ये फैंटेसी भी एक कैटेगरी है, इसमें जितने वाहियात से वाहियात फॉन्ट हैं ना वो सारे फैंटेसी में आपको मिलते हैं। तो इस, ये आम तौर पे डेकोरेटिव फॉन्ट्स होते हैं, ठीक है। इसमें सम टाइम आपको बत्तियाँ वत्तियाँ भी लगी होती हैं, मतलब एम लिखेंगे ना पी ए सी, तो इसमें लेटर्स पे बत्तियाँ लिपटी हुई आ रही होती हैं, इस तरह के फॉन्ट भी इसमें होते हैं फैंटेसी कैटेगरी में। तो ये हेडिंग्स वगैरह के लिए, टाइटल वगैरह के लिए बनाए गए होते हैं, ये पैराग्राफ के लिए नहीं बनाए गए होते हैं, ठीक है। आप चाहेंगे कि अब दो या तीन लाइन या चार लाइन में इसमें लिख दूं तो it is not designed for that. अच्छा, यहाँ पे इन्होंने एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात लिखी है, कह रहे हैं कि browsers are supposed to support, ठीक है, कि ब्राउज़र ऐसा, मतलब ब्राउज़र की तरफ से at least one typeface from each group, कि ब्राउज़र एटलीस्ट सपोर्ट करेंगे। ये जितने भी टाइप हमने ऊपर देखे ना, टाइप अलग कैटेगरी देखी है हमने, इनमें से हर ग्रुप में से एक तो एटलीस्ट ही करेंगे सपोर्ट, ठीक है। Browser are suppose to do that. For this reason it is common to add a generic font name after your preferred choice of types, typeface. कह रहे हैं कि अच्छा सपोज टू do that है, लेकिन हो सकता है ना भी करें, ठीक है। ब्राउज़र्स तो इतने सारे हैं ना मार्केट में, तो अब वैसे हम गूगल क्रोम की बात करें तो गूगल क्रोम तो ऑब्वियसली करता होगा सपोर्ट, एक एक क्या दस दस बारह बारह फॉन्ट सपोर्ट करता होगा। अब गूगल क्रोम कौन कौन से फॉन्ट सपोर्ट करता है वो आ, आपको पता चल जाएगा। आ, लेकिन फिर ऑपरेटिंग सिस्टम का भी केस है, ऑपरेटिंग सिस्टम में कुछ फॉन्ट पहले से इंस्टॉल हुए हुए आते हैं, अगर उसमें नहीं होंगे तो फिर क्या होगा। तो वेल, तो इसका जो प्रॉपर हल है वो प्रॉपर हल ये है कि आप इसको ना इस तरह से लिखेंगे, ठीक है। पहले आपने जॉर्जिया लिखा, टाइम्स लिखा, ये दो फॉन्ट का नाम लिखा, और दो फॉन्ट का नाम लिखने के बाद लास्ट में आपने जेनेरिक नेम बता दिया इसका, या यूँ कह लें कि कैटेगरी बता दी कि भाई सेरिफ की कोई भी कैटेगरी का फॉन्ट मिल जाए ना अगर, तो वो लाके लगा दो इसमें, ठीक है। तो अब होगा क्या कि अगर जॉर्जिया नहीं है जैसा कि इन्होंने बोला भाई ब्राउज़र जो वो क्या करेगा, हर कैटेगरी, जैसे सैरिफ कैटेगरी में से एटलीस्ट एक फॉन्ट ब्राउज़र सपोर्ट करेगा, ठीक है। तो जॉर्जिया नहीं मिला, टाइम्स नहीं मिला, तो अब मैंने इसको बोला भाई सैरिफ का जो भी है ले आओ, तो सैरिफ का जो एक एटलीस्ट जो कर रहे हैं ना ब्राउज़र सपोर्ट, तो वो यहाँ पे आके पकड़ लेगा इसको, तो एटलीस्ट मुझे सैरिफ बन जाएगा ये फॉन्ट, कुछ और नहीं बनेगा। अच्छा जी, तो techniques that offer a wider choice of typeface. There are several ways to use font uh, other than those listed on the previous page. However, typeface are subject to copyright, uh, so the technique you can choose from the limited and their respective license. अच्छा, ये वैसे यार uh, इतना ज़्यादा जो है ना वो तो नहीं है, बट इसको हम कोशिश करते हैं थोड़ा सा कवर कर लें कि सबसे पहले इन्होंने फॉन्ट फैमिली का जिक्र किया है। The users computer need the typeface installed, C S S is use to specify the typeface. ये सबसे पहला तरीका जो है ना इसको लगाने का, मतलब फॉन्ट लगाने का, वो तो यही है कि सी एस एस में आप जाके बता दें कि भाई फला पैराग्राफ को ना आप ये वाला फॉन्ट लगा दो, और उसमें क्या होगा वो कंप्यूटर में इंस्टॉल होना पहले से वो फॉन्ट ज़रूरी है, ठीक है। दूसरा है भाई फॉन्ट फेस। फॉन्ट फेस में हम क्या करते हैं, ये एक तरीका है एक्चुअली फॉन्ट फेस। तो हम कहते हैं कि यार सी एस एस को ना हम ये बता देते हैं कि भाई फ़लाँ जगह जाओ, वहाँ से डाउनलोड करके लाओ ये वाला फॉन्ट, ठीक है। फॉन्ट मौजूद नहीं है यूज़र के कंप्यूटर में, डाउनलोड करके लाओ, ठीक है, हमें पहले से पता होता है ये। अच्छा, फिर होता है service based font faces. Commercial services give user access to a wider range of font face using font face, ठीक है। सर्विस बेस में क्या होता है कि फॉन्ट बनाने वाली जो कंपनीज है ना वो एक जगह लाकर दे देती हैं, जैसे गूगल फॉन्ट के नाम से आप सब लोग वाकिफ़ हैं, तो नहीं है तो अभी हो जाएंगे थोड़ी देर में, तो वो वहाँ पे उसको रख दिया जाता है और वहाँ से वो किराए पे वो फॉन्ट चला रहे होते हैं आगे, ठीक हो गया। अच्छा, अब इसके ना ये सब प्रोज एंड कॉन्स यहाँ पर डिस्कस किए हुए हैं इन्होंने, तो ये आप खुद से पढ़ लीजिएगा, मेरा ख्याल है ये मुनासिब नहीं है, अभी टाइम जाएगा इसमें। आ, अच्छा, उसके बाद अलावा image. You can create a graphics that contain the text as you want it to appear in a different typeface. कह रहे हैं कि अगर वो फॉन्ट का लाइसेंस नहीं है ना आपके पास, तो आप क्या कर सकते हैं कि आप एक ग्राफिक बना लें जिसमें वो फॉन्ट में वो लिखा हुआ आ रहा हो पहले से, यानी टेक्स्ट की सूरत में ना आ रहा हो बल्कि ग्राफिक में आ रहा हो, ठीक है। अब इसकी जो लाइसेंसिंग का जो केस है वो क्या है, अब इसके लाइसेंसिंग का जो चक्कर है वो ये है कि मिसाल के तौर पे वो ग्राफिक आपने जिस सॉफ्टवेयर पे बनाई है ना, तो उस सॉफ्टवेयर में जो जो फॉन्ट है वो सब आपके हैं। मिसाल के तौर पे आपने एडोब फोटोशॉप पे बनाया है वो, तो एडोब फोटोशॉप के ऊपर जो भी आ, मतलब फॉन्ट्स पहले से इंस्टॉल हैं तो उनमें से किसी पे भी आप बनाएंगे ना तो वो एक्चुअली ग्राफिक आपकी है, तो वो फॉन्ट जो उसमें लगा हुआ था वो भी आपका है, तो उस पर कोई कॉपीराइट का इशू नहीं आएगा। अच्छा, उसके अलावा है Cifr, the font is embedded into a flash movie. कह रहा है कि एक तो हो गया इमेज, ठीक है, कह रहा है कि दूसरा वीडियो के अंदर अगर कोई चीज़ आ रही है ना, वीडियो की सूरत में कोई भी चीज़ अगर आपको दिख रही है स्क्रीन पे, तो उसमें अगर कोई फॉन्ट अंदर लिखा हुआ है तो वो भी उस पर भी कॉपीराइट नहीं आएगा। तो आप ये भी कर सकते हैं कि वीडियो लगा दें आप और उसके अंदर वो लिखा हुआ आ रहा हो फॉन्ट। अच्छा, Chiffon offer similar functionality to Cifr, it uses JavaScript to create either S V G और V M L version of the text. अब ये जो शिफॉन या कुफॉन जो भी इसका नाम है, इसमें क्या करते हैं हम कि हम JavaScript के ज़रिए ना ऐसी पिक्चर ड्रॉ कर देते हैं रन टाइम पे कि जो फॉन्ट के जैसा लगता है, ठीक है, फॉन्ट के जैसा दिखने लग जाता है। तो इसमें भी क्या होता है कि हमें लाइसेंसिंग रिक्वायर्ड नहीं होती क्योंकि फॉन्ट हम कहीं पे भी लगा रहे नहीं होते, हम उसको ड्रॉ कर रहे होते हैं रन टाइम पे, ठीक है। इसकी ये प्रोज एंड कॉन्स वगैरह यहाँ पे लिखे हुए हैं इन्होंने। अच्छा, यहाँ से अब इसकी कोडिंग स्टार्ट हुई है, स्पेसिफाइंग टाइप फेसेस, ठीक है, यहाँ से इसकी एक्चुअल अब कोडिंग स्टार्ट हो गई है। अब ये बहुत ही सिंपल है, आप इसको गौर से देखें। इसने कहा भाई बॉडी पे ये स्टाइलिंग अप्लाई करनी है और क्या प्रॉपर्टी लगानी है, फॉन्ट फैमिली, और इसने बोला जॉर्जिया, टाइम्स और सेरिफ। जॉर्जिया मिल जाएगा तो वो लग जाएगा, ये नहीं मिला तो टाइम्स लग जाएगा, ये भी नहीं मिला तो सेरिफ का जो भी फॉन्ट अवेलेबल होगा उस कंप्यूटर के अंदर वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है जी, तो हम आ जाते हैं, एक यहाँ पे मैं नया फोल्डर बना देता हूँ, फोर फॉन्ट। अच्छा जी, तो ये मैंने ये पेज ओपन कर लिया इनका, ये ये वाला कोड है इसका। अच्छा, अब अगर आप नोट करें तो बॉडी पे इन्होंने एक फॉन्ट अप्लाई किया हुआ है जो कि पूरी की पूरी बॉडी पे अप्लाई हो गया और वो मुझे यहाँ पे इस तरह करके नज़र आ रहा है। अगर मैं इसको ऐसे करके पकड़ूंगा और बॉडी पे मैं लेकर जाऊँगा, ये मेरी बॉडी है ना, बॉडी पे मैं लेकर गया और बॉडी पे ये देखें एक फ़ॉन्ट अप्लाई हुआ हुआ है, क्योंकि सी एस एस को भी मैं इंस्पेक्ट कर सकता हूँ डेवलपर टूल्स के ज़रिए। तो यहाँ से अगर मैं इसको हटाता हूँ तो आप देखें फ़ौरन बॉडी का जो टेक्स्ट है ना वो, वो जो डिफ़ॉल्ट था उसके ऊपर चला जाता है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद जो एच वन है, एच वन के ऊपर एक डिफरेंट फॉन्ट लगा हुआ है, जो कि यहाँ पे इन्होंने एच वन और एच टू के ऊपर ये फॉन्ट फैमिली एरियल, वरदाना और सैन सेरिफ, ये तीन स्टैक लगाया हुआ है उन्होंने। तो एरियल, वरदाना, सैन सेरिफ मुझे यहाँ दिख रहा है। अगर मैं इसको हटाता हूँ तो आप देखेंगे एच वन जो है वो क्या हो जाता है, एच वन और एच टू, एच टू तो खैर इसमें नहीं है बना हुआ, लेकिन एच टू इन्होंने फिर भी यहाँ पे मेंशन किया है। एच वन और एच टू इन्होंने लगाया, लेकिन एच टू मौजूद नहीं है एक्चुअली यहाँ पे। तो ये भाई एच वन पे लगा हुआ फॉन्ट है जो आप देख सकते हैं। अच्छा, नंबर थ्री इन्होंने बोला है कि यार क्रेडिट के नाम से class है, उसका फॉन्ट क्या कर दो, कोरियर न्यू या कोरियर या मोनो स्पेस। ये तीसरी लाइन में क्यों जा रहा है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे आप एक चीज़ गौर कीजिएगा कि अगर फॉन्ट का नाम बताते हुए एक से ज़्यादा वर्ड पे मुश्तमिल है अगर फॉन्ट का नाम, तो आपने इसको डबल कोटेशन में लिखना है। अगर सिंगल वर्ड का है तो आप डबल कोटेशन ना भी लगाएं तो चलेगा, ठीक है। तो क्रेडिट के नाम से जो class है हमारी वो ये है, ठीक है, ये डॉट क्रेडिट करके लगा हुआ है, आप नोट करेंगे इससे ही अप्लाई हो रहा है ये वाला फॉन्ट। तो मेरा ख्याल है इसमें अब इससे ज़्यादा कुछ है नहीं। आ, आगे चलते हैं बुक में आगे क्या इन्होंने डिस्कस किया है। अच्छा, ये इन्होंने यहाँ पे पूरा कुछ मजमून लिखा है, इसको पढ़ लीजिएगा। ये स्टाइलिंग तो लगा के देख ली हमने। अच्छा, साइज़ ऑफ टाइप, ठीक है, जो भी टाइपिंग हो रही है आपकी उसका साइज़ क्या होगा, उसके लिए प्रॉपर्टी है फॉन्ट साइज़ के नाम से, ठीक है। फॉन्ट साइज़ आप कुछ भी रख दें, पिक्सल्स में रखना पड़ता है आपको आमतौर पे। तीन तरीके हैं फॉन्ट साइज़ बताने के। नंबर एक, फॉन्ट साइज़ ट्वेल्व पिक्सल या ट्वेंटी पिक्सल या फिफ्टी पिक्सल, जितना भी आप रखना चाहें, ठीक है। फॉन्ट साइज़ आप परसेंटेज में भी दे सकते हैं, ठीक है। अच्छा, उसके अलावा फॉन्ट साइज़ आप वन पॉइंट थ्री ई एम में भी दे सकते हैं। अब ई एम जो है वो भी एक यूनिट है। अब इन तीनों यूनिट के बारे में थोड़ा थोड़ा सा यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है। Pixels are commonly used because they allow web designers very precise control, uh, over how much space their text gonna take up. The number of pixel is followed by the letter pixel, PX. तो ये तो भाई पिक्सल तो आपको पता है कि वो लंबाई जितनी होगी ना, फॉन्ट की जो लंबाई है जितनी ऊपर से लेके नीचे तक, वो उसको ये पिक्सल में नाप लेंगे और उतने पिक्सल का आपका फॉन्ट बन, बना हुआ आ जाएगा।
अच्छा, percentage, the default size of the text in the browsers is 16 pixel. ये बहुत गौर से इस चीज़ को आपने याद रखना है, इसको बिल्कुल भी भूलना नहीं है आपने 16 पिक्सल को, वरना सब गड़बड़ हो जाएगा। सही है। तो डिफ़ॉल्ट साइज़ जो होता है ना, बॉडी का डिफ़ॉल्ट साइज़, ठीक है, किसका चीज़, बॉडी के अंदर जो भी टेक्स्ट आप लिखते हैं, जब तक आपने इस पर फॉन्ट का साइज़ अप्लाई नहीं किया हुआ होता तो बाय डिफ़ॉल्ट क्या होता है, वो 16 पिक्सल होता है। So a size of 75% would be equivalent to 12 pixel. ठीक है, कह रहा है परसेंटेज में जो आप दोगे ना, असल में वो क्या दोगे आप, इस 16 पिक्सल का परसेंटेज दे रहे होगे आप। अगर आपने बोला ना कि दो, दो सौ परसेंट, ठीक है, 200, तो मतलब ये 16 का डबल यानी कि 32 पिक्सल। ठीक है, तो परसेंटेज में जब आप देंगे तो आपने याद रखना है कि 16 पिक्सल इज़ अ डिफ़ॉल्ट। तो जो भी परसेंटेज आप दोगे उसमें क्या होगा, वो उतना हो जाएगा उसका। ठीक है, मिसाल के तौर पे मैंने बोला कि 150%, तो 16 का 150% कितना हो गया, 16 और 8, अ, 24। ठीक है, तो 150% अगर मैं बोलूँगा तो इट मीन्स 24 पिक्सल का वो डिस्प्ले होगा फॉन्ट। अच्छा, अब यहाँ पे गौर करें क्या कह रहा है ये, if you create a rule to make all text inside the body element to be 75% of the default size, it will be 12 pixel, and then specify another rule that indicate that content of an element inside of body element should be 75%, ठीक है, it will be 9 pixel. कह रहा है कि भाई आपने अगर एक रूल बता दिया कि बॉडी पे ये स्टाइलिंग लगाओ कि कितना हो जाए, 75% हो जाए फॉन्ट, ठीक है, और फिर यही स्टाइलिंग आपने दोबारा लगा दी, तो पहले तो ये होता था ना इससे पहले कि भाई वो रिप्लेस हो जाता था, जो पहले स्टाइलिंग लगाई हुई है वो रिप्लेस हो जाती थी आगे वा-, आने वाले से, जो हमने वो चैप्टर पढ़ा था कि how C S S rule cascade, तो उसमें ये होता था कि भाई एक आपने स्टाइलिंग लगाई, आपने कहा यार इसका कलर कर दो रेड, फिर आगे जाके आपने उसी एलिमेंट पे बोला कि इसका कलर कर दो ग्रीन, तो रेड ख़त्म हो जाता था, ग्रीन आ जाता था। लेकिन इस केस में क्या होगा, कह रहा है कि भाई body element to be 75% आपने बोला ना, तो वो 12 पिक्सल हो जाएगा। ए, और then specify another rule that indicates that the content of an element inside the body, uh, should be 75, तो इट विल बिकम 9 पिक्सल। ठीक है, इसको एक दफ़ा और हम गौर से पढ़ते हैं कि if it really means it. If you create a rule that makes, uh, all the text inside the body, uh, हाँ, तो अगर आपने दो दफ़ा लगाया तो ये कह रहा है कि भाई वो उस पर ऐड अप कर लेगा वो। इसको हम एक्सपेरिमेंट करके भी देख लेते हैं फ़ौरन ही। अच्छा, मैं यहाँ पे कह देता हूँ कि भाई बॉडी का जो फॉन्ट साइज़ है फ़ॉन्ट साइज़ इसने क्या यहाँ पे लगाया हुआ था, सेवेंटी फाइव परसेंट, सही है। सेवेंटी फाइव परसेंट कर दिया तो ये फॉन्ट ऑब्वियसली छोटा हो गया। बॉडी, बॉडी सही है, ये बॉडी के ऊपर मैंने लिखा है सेवेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। तो ये सेवेंटी फाइव परसेंट लगते ही थोड़ा सा छोटा हो जाता है। अब मैं अगेन आगे यहाँ पे एक और बात लिख देता हूँ कि भाई बॉडी और इसका जो फॉन्ट साइज़ है, सही है, सेवेंटी फाइव कर दिया मैंने। अच्छा, तो यहाँ पे तो ऐसा नहीं हुआ जो इन्होंने बुक में लिखा हुआ था, यहाँ पे तो ये ओवर राइट हो गया, इससे पहले वाले पे क्रॉस लग गया और इसके ऊपर जो है ना वो लग गया। तो यहाँ पे उन्होंने ये कैसे बात लिखी है यार, जब ये हो नहीं रहा तो।
ये बता रहे हैं कि बॉडी के बाद हम सेवन करेंगे तो परसेंट तो उसके अंदर वाला परसेंटेज उसके परसेंटेज से निकालेगा वो।
हाँ भाई, कोई कुछ तुम्हारी आवाज़ समझ नहीं आई, तुमने क्या बोला?
सर जैसे कि हम बॉडी पे हंड्रेड परसेंट लगा रहे हैं ना,
हाँ।
अंदर अगर अगर हम अंदर सेवन बाहर बॉडी पे सेवेंटी फाइव लगाएँगे तो अंदर वाले जो सेवेंटी फाइव होगा वो बाहर वाले सेवेंटी फाइव का सेवेंटी फाइव परसेंट निकलेगा।
हम्म,
जैसे बारह का सेवेंटी फाइव परसेंट नाइन होता है ना, तो वो नाइन निकालेगा।
हाँ नहीं वो तो है, मगर वो, वो कह रहा है बॉडी पे ही लगाओगे ना दो दफ़ा, तो बॉडी पे ही कह रहा है वो बॉडी पे ही नाइन हो जाएगा।
जैसे हम paragraph
इसको मैं if you create a rule to make all text inside the body, all text inside the body, अच्छा यहाँ पे इसने ऑल टेक्स्ट का बोला है, body element to be seventy five percent the default size it will make twelve, and then specify another rule that indicates the content of an element. अच्छा अच्छा अच्छा, यू गॉट इट, ये सही है, ये तो ऑब्वियस बात है, ये तो होना ही चाहिए। वो कह रहे हैं कि आप आके बोलोगे ना यहाँ पे कि भाई पैराग्राफ को आप क्या बना दो, पैराग्राफ को सेवेंटी फाइव कर दो, तो वो अब ये सेवेंटी फाइव जो है वो बिल्कुल सही, आप दोस्त ने भी पहचाना कि ये पैराग्राफ के ऊपर अगर मैं बोलूँगा कि सेवेंटी फाइव करो तो this seventy five is will be a nine pixel, ठीक है, this will be a twelve pixel. और जो डिफ़ॉल्ट, यार ये क्या हो रहा है इसमें, वो नहीं लगता, ठीक है, जो डिफ़ॉल्ट है वो बारह पिक्सल है, सोलह पिक्सल है, ठीक है। डिफ़ॉल्ट जो है वो सोलह पिक्सल है। बॉडी को मैंने कह दिया क्योंकि 75 परसेंट तो यह 12 पिक्सल की बॉडी हो गई। अब 12 पिक्सल की क्योंकि बॉडी हो गई है तो मैं किसी भी पैराग्राफ पे आके बोलता हूँ 75, तो it would be 75 of this 12, तो ये 9 पिक्सल हो जाएगा, ठीक है। ये तो ऑब्वियस है, ये तो होगा। अच्छा, आ जाते हैं हम ज़रा ये पैराग्राफ के ऊपर। पैराग्राफ का जो 75 है वो 9 पिक्सल हो जाता है। मैं इसको हटाता हूँ और फिर बॉडी वाले को भी हटाता हूँ, तो ये अल्टीमेटली वापस 16 पिक्सल हो जाएगा। ठीक हो गया जी। अच्छा जी, अब उसके बाद हम आ जाते हैं E M S. An E M is equivalent to the width of letter M. सही है, एक ई एम जो होता है यानी one E M, one E M का मतलब होता है कि एक एम के जितनी चौड़ाई, ठीक है। We will look at these measurements in great detail on the next page. अच्छा, असल में ये ई एम जो है ना, ये भी क्या चीज़ है, जैसे वन ई एम, क्योंकि बॉडी का जो टेक्स्ट है डिफ़ॉल्ट वो सोलह पिक्सल है, तो अगर मैं किसी भी चीज़ को बोलता हूँ ना वन ई एम तो इट मीन्स सोलह पिक्सल, सही है। अच्छा, और मिसाल के तौर पे अगर मैं बोलता हूँ ना टू ई एम तो इसका मतलब है दो सौ पिक्सल, दो टू हंड्रेड परसेंट, सही है, या बत्तीस पिक्सल, ठीक है, लाइक दैट। तो ये ई एम एस जो है ना, शायद क्योंकि परसेंटेज में देखो कैलकुलेशन करनी पड़ रही है काफ़ी ज़्यादा, ठीक है, कि कैलकुलेशन करने से हो रहा है काफ़ी, मतलब अभी सोलह पिक्सल का सेवेंटी फाइव परसेंट कितना होगा, you have to calculate that. तो ई एम एस में ना ऐसा नहीं होगा। ई एम एस में क्या होगा, मिसाल के तौर पे अगर सोलह पिक्सल है ना, ठीक है, तो मुझे बत्तीस पिक्सल बनाना है तो मैं बोलूँगा टू ई एम, तो बत्तीस पिक्सल हो जाएगा ऑटोमेटिकली वो, ठीक है, क्योंकि सोलह पिक्सल में जितना भी एम का साइज़ है वो डबल करूँगा मैं तो ऑब्वियसली वो बत्तीस पिक्सल पे इवेल्युएट होगा, ठीक है। या मैं अगर चाह रहा हूँ कि सोलह पिक्सल को मैं चौबीस पिक्सल बना लूँ, ठीक है, यानी वन एंड हाफ कर लूँ, तो वन एंड हाफ लिखूँगा मैं इसमें। तो ये this is a very very simple unit. अब यहाँ पे इन्होंने ना ये बात लिखी हुई है। अब ये जो बात लिखी है इन्होंने, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात लिखी है। हम नेक्स्ट class को है ना इसी बात से शुरू करेंगे, ठीक है। वेल uh, इसको अगर किसी ने पढ़ा है बुक तो वो मुझे ये बता पाएगा कि इस पूरे पैराग्राफ में यहाँ पे ये क्या बात डिस्कस कर रहे हैं।
कोई आप में से मुझे बता पाएगा कि यहाँ पे क्या बात की हुई है इसने? क्यों, जैसा कि मैंने आप लोगों से पहले भी कहा था कि भाई बुक पढ़ा करें, बुक पढ़ने की आदत डालें, तो मैं यही <laughs> चेक कर रहा हूँ कि आप में से कोई बुक पढ़ रहा है या ऐसे ही। अच्छा, तो मतलब किसी को भी नहीं पता। अच्छा, तो ये इस पैराग्राफ में ये कह रहे हैं कि you may have noticed that programs such as Word, यानी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की बात हो रही है, Photoshop and InDesign. InDesign एक सॉफ्टवेयर हुआ करता था पुराने ज़माने में, अब नहीं होता वो, ठीक है, अब उसकी जगह दूसरे सॉफ्टवेयर आ चुके हैं। Offer the same sizes of text. जब आप कोई भी टेक्स्ट को ऐसे सेलेक्ट करते हैं और ऊपर वो फॉन्ट चेंज करने का एक बार आ जाता है फोटोशॉप में या माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में, और जब आप उस बार पे क्लिक करते हैं तो एक ड्रॉप डाउन खुलता है लंबा सा, तो उसमें वो कह रहा है कि इस तरह का कुछ आ रहा होता है, ठीक है, इस तरह का कुछ साइज़ आ रहा होता है। तो वो कह रहा है कि वो सेम साइजेस होते हैं जो वो ऑफ़र करते हैं, ठीक है। अब जैसे मिसाल के तौर पर इसमें आप देखें eight nine ten eleven twelve, अब ट्वेल्व के बाद थर्टीन नहीं है, फोर्टीन है डायरेक्ट, ठीक है। फोर्टीन के बाद जो है वो फिफ्टीन, सिक्सटीन और सेवनटीन, ये तीनों नहीं है, डायरेक्ट एटीन है। फिर अब एटीन के बाद डायरेक्ट ट्वेंटी फोर है, ठीक है, फिर थर्टी सिक्स है, फिर फोर्टी एट है। तो मतलब ये कोई सीक्वेंस नहीं है। How come they, how they came up with this weird sequence? भाई मिसाल के तौर पर पाँच पाँच फॉन्ट छोड़ के रखते हैं अगर, ठीक है, मतलब दस होता, फिर पंद्रह होता, फिर बीस होता, ऐसे रखते हैं। या तो अगर दो दो छोड़ के रखते हैं, ठीक है, कि भाई दस है, उसके बाद बारह है, उसके बाद चौदह है, फिर उसके बाद सोलह है, फिर उसके बाद अठारह है, ऐसा भी नहीं किया इन्होंने। तो how they came up with this weird sequence? कह रहे हैं कि this is because they are set according to a scale और ratio that was developed by European typographers in sixteenth century. ठीक है, uh, कह रहे हैं कि इसका एक स्केल बना हुआ है और ये है वो स्केल जो किसने बनाया है, यूरोपियन टाइपोग्राफर्स ने बनाया है सिक्सटीन्थ सेंचुरी में, ठीक है। और सिक्सटीन्थ सेंचुरी वो दौर था जब प्रिंटिंग प्रेस काफ़ी मशहूर हो चुका था और ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा प्रिंटिंग की ज़रूरत पड़ रही होगी। प्रिंटिंग प्रेस जो है वो फोर्टीन सेंचुरी में गालिबन वो हुआ था, इन्वेंट हुआ था। अभी हम यहाँ पे देखेंगे ना, कि सिक्सटीन सेंचुरी में जो है ना वो क्या था। The invention of Johannes Gutenberg printing press sparked a culture revolution in sixteen century by lowering the price. ठीक है, सिक्सटीन सेंचुरी में ना ये प्राइस लोअर हो गई थी इसकी। It acted as a key driver in the change of society, particularly belief in religion. सही है। अच्छा, ये जो, uh, ये जोनस और मुश्किल सा नाम है, इनका जो प्रिंटिंग प्रेस था ये क्या था, ये कैसा था देखने में? ये कुछ इस तरह का था, ठीक है। And this printing press is more, ये मतलब ऑलमोस्ट वैसा ही है जैसा आज, आज के दौर में जो प्रिंटिंग प्रेस होता है ना, ये वैसा ही है। और बिल्कुल अर्ली वाला तो मैंने खुद भी शायद नहीं देखा, देख लेते हैं हम। आ, अच्छा, जर्मन गोल्ड स्मिथ जोनस, अच्छा ये इन्होंने ही बनाया है बाद में भी। अच्छा, ये एक ही बंदा था जिसने ईजाद भी किया और सिक्सटीन सेंचुरी में इन्होंने इसके पैसे प्राइस कम कर दी थी। फोर्टीन थर्टी सिक्स में इन्होंने ये पहली बार ईजाद किया। अच्छा, ज़ाहिर है जब चीज़ कोई पहली बार ईजाद होती है तो वो ज़ाहिर है वो लोगों के लिए नई चीज़ होती है, और वो इस तरह से शायद शुरू में जब कोई चीज़ बनती है ना तो इतनी स्टेबल भी नहीं होती, बग्स होते हैं उसमें, प्रॉब्लम्स होती हैं, उसको फिर आहिस्ता आहिस्ता फिक्स किया जाता है। Although he was far from the first of automate the book printing process this this, तो कह रहा है कि ये फोर्टीन थर्टी सिक्स में बना था और वो जो बुक की प्रिंटिंग आजकल होती है ना उससे तो दूर दूर तक ये कोई ताल्लुक़ नहीं था इसका, क्योंकि ये बहुत ही बेसिक सी कोई चीज़ थी गालिबन। तो यही वो प्रिंटिंग प्रेस है जो आज तक इस्तेमाल होता है। ऑल्दो के आजकल वो दूसरे वाले भी आ गए हैं जो लेज़र प्रिंटिंग और जो जो कॉर्ट्रेज प्रिंटिंग वगैरह आ गई है आजकल, लेकिन स्टिल ये वाला प्रिंटिंग प्रेस आज भी कुछ जगहों पे मौजूद है और ये मैंने पर्सनली देखा भी है कि किस तरह से चल रहा होता है ये। अच्छा, ऑब्वियसली इसमें एक स्टैम्प लगी हुई है। आजकल तो ये स्टैम्प इस तरह की नहीं होती है, आजकल वो एक रोलर सा लगा होता है और उस रोलर के ऊपर स्टैम्प होता है, तो वो जब पेपर उससे गुजरता है तो उस पर वो चीज़ छप जाती है। ठीक है, इसमें काइंड ऑफ ऐसा है कि वही एक, एक पेपर नीचे उसके रखा जाएगा और उसके ऊपर स्टैम्प से उसको दबाया जाएगा, तो इस तरह का कुछ है इसके अंदर। वेल, तो ये सिक्सटीन सेंचुरी में जो है ना काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट हो रही होगी, ऑब्वियसली काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट हो रही होगी, तो इसलिए इन्होंने ज़ाहिर है एक स्टैंडर्ड बनाया, एक एक ऐसा, अब अब क्यों बनाया वो ये भी अब यहाँ पे लिखा हुआ है इन्होंने। It is considered that this scale for type is pleasing to eye and it has therefore changed little in last four hundred years. कह रहा है कि ये जो स्केल है ना, इसको समझा गया कि ये आँखों के लिए ना प्लेजेंट है, ये ये साइजेस जो है ये आँखों को प्लेजेंट लगते हैं। और कह रहा है कि पिछले 400 साल में इसमें कोई ख़ास चेंजेस नहीं की गई हैं, ये वही है पिछले 400 साल से, ठीक है। तो for this reason when you are designing pages using size from this scale, using size from this scale will help them look more attractive. अब कह रहा है कि आप, आपके लिए भी आसानी के लिए मैंने यहाँ पे लगा दिया स्केल कि आप भी जब अपनी वेबसाइट बनाए ना या वेब पेजेस बना रहे हो तो आप भी इसी में से साइज़ उठा लें, तो आपके लिए ना आसानी हो जाएगी, अपने पेज को अट्रैक्टिव बनाने में आसानी हो जाएगी। On the next page we can see how to achieve this scale using pixel and percentage and E M S. अब ये अगले पेज पे ना बता रहा है कि भाई इस स्केल को पिक्सल में, परसेंटेज में और ई एम एस में लिखना कैसे है, ठीक है। क्योंकि आप गौर करें यहाँ पे पिक्सल नहीं लिखा हुआ, यहाँ पे पी टी लिखा हुआ है, यानी पॉइंट्स लिखा हुआ है, ठीक है। Print designer often refer it refer to the sizes of text in term of points rather than pixel, hence use of point in the scale on the right. कह रहा है इसीलिए स्केल जो बना हुआ है ना वो पॉइंट्स में बना हुआ है। कह रहा है a pixel is रफली equate to a to a point because a point correspond to one by seventy two of an inch. कह रहे हैं कि जो पिक्सल होता है ना और पॉइंट होता है वो ऑलमोस्ट एक जितने ही होते हैं साइज में, ठीक है, क्योंकि जो पॉइंट होता है वो अगर आप एक इंच के सेवेंटी टू हिस्से करें तो वो एक हिस्सा जो होता है ना वो एक पॉइंट होता है, यानी ठीक है, पॉइंट का ये असल में साइज़ बता रहा है, तो वन बाई सेवेंटी टू होता है पॉइंट, ठीक है। And most computer display have resolution of seventy two dots per inch. तो अगर आप ऐसे डिस्प्ले पे काम कर रहे हैं जो सेवेंटी टू डॉट पर इंच पे काम करता है तो वो पॉइंट और आपका जो पिक्सल वो बिल्कुल सेम साइज़ के होंगे, ठीक है। कुछ केसेस में डिफरेंट भी हो सकते हैं। अच्छा, अब मेरा ख्याल है आज की class को हम यहीं तक रखते हैं। हम इसी पैराग्राफ से नेक्स्ट class में हम शुरू करेंगे और हम कुछ डिज़ाइन की बात करेंगे कि इसका जो डिज़ाइन है वो कैसे यहाँ पे चल रहा है, जो इन्होंने यहाँ पे डिस्कस किया हुआ है मज़ीद जो इसके डिज़ाइन को। अच्छा, कुछ ये यूनिट्स वगैरह हैं, इसको हम डिस्कस करेंगे। अच्छा, बेहतर ये होगा कि आप इसको एक दफ़ा ना पढ़ के आएँ कल, लास्ट जो अभी आपकी नेक्स्ट class होने वाली है उसमें एक दफ़ा इसको पढ़ कर आएँ आप, क्योंकि जब मैं डायरेक्ट ये कैलकुलेशन बताऊंगा ना तो आपके सर के ऊपर से निकल जाएगी। तो आप कोशिश करें इसको आप एक दफ़ा पढ़ लें ताकि जब मैं कैलकुलेशन इसकी समझाऊँ तो आपको आपके सर के ऊपर से ना निकल जाए, क्योंकि अच्छा कोई बहुत मुश्किल कैलकुलेशन भी नहीं है, ठीक है, ये जस्ट समझने की बात है। और अभी जैसे आपने बताया ना कि 200 पर जो जो 16 पिक्सल का जो 75 परसेंट होगा वो 12, तो काइंड ऑफ इसी तरह की कैलकुलेशन यहाँ पे करी की जा रही है, ठीक है। तो इस पैराग्राफ को भी अच्छे से पढ़ लीजिएगा क्योंकि यहाँ पे उन्होंने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है। तो हम यहीं से इंशाल्लाह नेक्स्ट class अपनी कंटिन्यू करेंगे, ठीक है जी। तो आ, किसी का कोई क्वेश्चन अगर है तो वो पूछ सकता है, और मैं ज़रा देख लूँ कि हाँ जी मैं अपलोड कर दूँगा वीडियो। असल में यार वीडियो अपलोड करने से ना मुझे लगता है कि एक प्रॉब्लम ही हो रही है कि आप लोग class में आना छोड़ देते हैं, घर पे बैठ के वीडियो देख रहे होते हैं और।